नमस्कार सभी को। सबसे पहला प्रश्न आता है कि आप कैसे सिद्ध करेंगे कि आप भारत के नागरिक हैं या आप भारतीय हो। तो इसका सीधा सीधा आंसर होता है, तो इसके लिए नागरिकता अधिनियम 1935 कहता है कि अगर किसी का जन्म भारत में हुआ है या उसके माता-पिता का जन्म भारत में हुआ है और अगर किसी के पास भारत सरकार द्वारा दिए गए वैलिड डॉक्यूमेंट हैं तो वो उनके आधार पर भारत का नागरिक माना जाएगा, बशर्ते वो देशद्रोही ना हो। तो ये था आपका सही जवाब कि आप एक भारतीय हैं क्योंकि आपका जन्म भारत में ही हुआ है और आपके माता-पिता का जन्म भी भारत में हुआ है और आपके पास भारत सरकार द्वारा दिए गए कुछ इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट हैं जो आपको दर्शाते हैं कि आप एक भारतीय हैं। लेकिन अब ये समझना है कि ये नागरिकता है क्या। तो नागरिकता लोगों को दिया जाने वाला या मिलने वाला एक ऐसा अधिकार है जो लोगों को देश का नागरिक होने का प्रमाण अथवा सबूत है। और नागरिकता के द्वारा कोई भी इंसान जो एक उम्र सीमा पार कर चुका हो और वह पागल व दिवालिया ना हो, उसे देश में वोट डालने, चुनाव लड़ने तथा देश के बड़े-बड़े सरकारी पदों, चाहे वो राजनीतिक पद हो या वो सांस्कृतिक पद हो, उस पर जाने का अधिकार है। अगर कुछ भी समझ में ना आया हो तो आप पूछ सकते हैं। तो नागरिकता से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं और इनके साथ-साथ ही हम आपके टॉपिक को क्लियर करते जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न savidhan में नागरिकता संबंधी अधिकार किस अनुच्छेद में दिए गए हैं?
भारतीय है।
अगर आपको आंसर पता है तो आप आंसर दे सकते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद 5 से 11 में नागरिकता संबंधी सारे अधिकार दिए गए हैं। तो अगला प्रश्न है, किस अनुच्छेद के तहत संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद 11 के तहत। और अनुच्छेद 11 के अनुसार नागरिकता संबंधी कानून बनाने का अधिकार केवल भारतीय संसद को है और संसद का गृह मंत्रालय ही नागरिकता संबंधी कानून बनाएगा। तो अगला प्रश्न है, कितने वर्षों तक बाहर रहने पर नागरिकता समाप्त हो जाती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 7 वर्षों तक बाहर होने पर भारत की नागरिकता समाप्त हो जाती है। और नागरिकता समाप्त करने के कुछ और भी नियम कानून हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए किस प्रकार से भारत की नागरिकता समाप्त की जा सकती है। तो पहला है खुद से नागरिकता का त्यागपत्र देना। अगर कोई व्यक्ति किसी और देश में रहकर अपनी मर्जी से भारत की नागरिकता का त्यागपत्र दे देता है तो सरकार उसको भारत की नागरिकता से वंचित कर देगी। दूसरा है सरकार द्वारा बर्खास्त करना। अगर कोई व्यक्ति देशद्रोही पाया जाता है या सरकार को उससे भरोसा ख़त्म हो जाता है कि ये व्यक्ति अब भारत का नागरिक बनने के लायक नहीं है, तो सरकार उसे नागरिकता से वंचित कर सकती है। लेकिन सरकार को भी यह सिद्ध करना होगा कि ये व्यक्ति वाकई देशद्रोही है या फिर ये भारत में रहने के लायक नहीं है।
और तीसरा है आपका वंचित। अगर आपके पास कोई सरकारी डॉक्यूमेंट नहीं है तो आपको नागरिकता से वंचित किया जा सकता है, जैसे कि मूल निवास प्रमाण पत्र, जन्म प्रमाण पत्र, ration card, PAN card, Aadhaar card, driving licence, passport. अगर आपके पास कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट नहीं है जिससे ये सिद्ध होता है कि आप इस भारत के ही नागरिक हैं या फिर किसी क्षेत्र में रहते हैं, तो आपको वंचित किया जा सकता है। तो आइए लौटते हैं अपने प्रश्नों की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिकता किस प्रकार छीनी जा सकती है या समाप्त हो सकती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा देशद्रोह का आरोप सिद्ध होने पर और स्वयं से त्यागपत्र देने पर। और बाकी के सारे कारण मैंने आपको बता दिए हैं। तो अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में शामिल एकहरी नागरिकता किस देश के संविधान से प्रेरित है या फिर ली गई है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ब्रिटेन, यूके या फिर यूनाइटेड किंगडम। एक ही नाम है, कोई सा भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो याद रखना। और प्रश्न महत्वपूर्ण है, इसे लिख भी लीजिए। तो अगला प्रश्न है, भारत के नागरिकों को कितनी प्रकार से नागरिकता प्राप्त है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एक प्रकार से, क्योंकि भारत में केवल इकहरी नागरिकता का ही प्रावधान है, दोहरी नागरिकता भारत में नहीं है। जैसे कि आपके पास ब्रिटेन की भी नागरिकता हो, अमेरिका की भी हो और भारतीय भी हो, तो ऐसा नहीं हो सकता। अगर आप भारतीय हैं तो आपके पास केवल इकहरी यानी भारतीय नागरिकता ही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान द्वारा प्रदत्त नागरिकता के संबंध में संसद ने व्यापक नागरिकता अधिनियम कब लागू किया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 1955 में। और आपके एग्जाम की दृष्टि से नागरिकता 1955 वेरी इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिकता प्राप्त करने व खोने के विषय की विस्तार से चर्चा कहाँ पर है? तो इसका भी सही उत्तर हो जाएगा 1955 में। तो अब आप सुनिए नागरिकता अधिनियम 1955 कि ये नागरिकता अधिनियम 1955 क्या है और यह क्यों इतना इम्पोर्टेंट है। तो नागरिकता अधिनियम 1955 के तहत भारत में पांच प्रकार की नागरिकता है और तीन प्रकार से इस नागरिकता को हटाया जा सकता है। तो पहले भारत की नागरिकता देख लेते हैं। तो सबसे पहला है जन्म के आधार पर। अगर किसी व्यक्ति का जन्म भारत में हुआ है या उसके माता-पिता का जन्म भारत में हुआ है तो वह भारत का नागरिक होगा। दूसरा है वंश के आधार पर। तो वंश के आधार पर मतलब है कि किसी व्यक्ति का वंश यानी उसके परदादा, उसके दादा, उसके फादर और वो खुद, अगर इस प्रकार के उसकी श्रेणी भारत में ही चलती है तो वह भारत का नागरिक होगा, क्योंकि उसका वंश क्रमानुसार भारत में ही जन्मा हुआ है।
तो तीसरा है आपका पंजीकरण अथवा रजिस्ट्रेशन के आधार पर नागरिकता। अगर कोई विदेशी भारत में सात साल रहने पर पंजीकरण करा लेता है कि वो अब भारत का ही नागरिक बनना चाहता है, तो भारत सरकार उसे भारत का नागरिक बनने का अधिकार दे देती है। तो नेक्स्ट है आपका देशीकरण, तो ये आपकी समझ में आता है। तो नेक्स्ट है आपका अर्जित भूमि। तो अर्जित भूमि से क्या मतलब है? अर्जित भूमि एक ऐसी भूमि होती है जो भारत ने बाहर से मिलाई हुई होती है या फिर भारत ने कहीं से उसको जीता हुआ होता है, तो उसके रहने वाले लोगों को भारत की नागरिकता दे दी जाती है। एग्जाम्पल के तौर पर सिक्किम 1975 से पहले भारत का राज्य नहीं था, लेकिन जैसे ही वो भारत का राज्य हुआ तो सिक्किम में रहने वाले सभी लोग भारत के नागरिक कहलाने लगे। वहाँ के सभी लोगों को भारत की नागरिकता प्राप्त है। अगर इनमें से कोई भी चीज़ समझ में नहीं आई हो तो आप बिल्कुल पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। और नागरिकता बर्खास्त करने के नियम आपको हमने पहले ही बता दिए हैं, ये आपके एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, इनको आप अच्छे से समझ लीजिए और ये आपकी जनरल नॉलेज के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नागरिक बनने के लिए क्या शर्त आवश्यक है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा राज्य की सदस्यता लेना। अगर कोई व्यक्ति राज्य की सदस्यता लिए बिना सोचता है कि वह भारत का नागरिक होगा तो ऐसा नहीं है। उसे भारत का नागरिक तब माना जाएगा तब उसके पास जिस राज्य में वो रहना चाहता है उस राज्य की सदस्यता होगी। अगला प्रश्न है, यदि कोई भारतीय व्यक्ति दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर लेता है तो वह भारत का नागरिक होगा या नहीं? ये क्वेश्चन आपके लिए है, अगर आप चाहें तो अच्छे से आंसर दीजिए, क्योंकि आपने सारे के सारा नोट्स पढ़ा है और आपको पता चल चुका है कि भारत में किस प्रकार से नागरिकता अपनाई जा सकती है या फिर भारत की नागरिकता को किस प्रकार से हटाया जा सकता है। तो आपको नोट्स कैसे लगे? अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ ज़रूर लाइक कीजिए। आने वाली वीडियो के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपके पास नोट्स और वीडियो पहुंचती रहें। धन्यवाद, अच्छे से तैयारी कीजिए। अगर इसकी PDF file की आवश्यकता है तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम आपको इसकी PDF file भी प्रोवाइड करा देंगे। तो धन्यवाद, अच्छी तैयारी कीजिए।